जहीं दोस्तों दोस्तों आप सबके लिए बड़ी खबर आई है ठीक है जितने भी लड़के हैं जो अगनिवीर आर्मी बर्थी देख रहे हैं उनके लिए बड़ी खबर है आपकी एक्जाम डेट आ गई है ठीक है तीन डेट्स आई हैं एक्जाम की कि आपका एक्जाम कब हो होगा अगर आपने अगनिवीर का फार्म लगाया है जहां बरती देखने जा रहे हो तो एक्जाम डेट देख लो कि आपका एक्जाम कब होगा तो तीन डेट्स हैं ठीक है अभी मैं आपको डेट्स बताऊंगा नोटिफिकेशन भी दिखाऊंगा तो आप वीडियो पूरी द तो आपकी एक्जाम डेट आ गई है आपकी एक्जाम कब होगी मैं आपको अभी बताऊंगा आप सबको पता ही होगा आर्मी में अगर आपको जाना है तो एक्जाम पास करना ही होगा एक्जाम पास करने के लिए आपको एक्जाम डेट पता होनी चाहिए क्योंकि आपको त तो त्यारी करने के लिए आपको पता होना चाहिए कि कितने दिन मेरे पास हैं और कितने दिन नहीं है तो इस गुरियों मैं आपको एक्जाम डेट बताऊंगा तो एक्जाम डेट देख लो ठीक है सभी ARO सभी सेंटर और सभी दोस्तो जड़ारों की डेट आ गई है अभी मैं बताऊंगा जो अगस्त में बरतियां हो रही है अगस्त और सितंबर में जो बरतियां हो रही है उनका मैं आपको पहले लेटर दिखा देता हूँ यह रहा लेटर ठीक है जह हमारे टेलिग्राम पर मिल टेलिग्राम पर जोइन हो जाना है इसक्षिप्शन में लिंक है टेलिग्राम का एक्जाम जो डेट रही गई है दोस्तो जो बरतियां आगनीवीर आर्मी कि तहत होने वाली हैं अगस्त और सितंबर में आगस्त शितंबर्में रो आव्यिंडिया में जिसमें अगनिवीर GD, अगनिवीर Technical, अगनिवीर Colour, अगनिवीर Trailer में हैं इनका जो August और September में जो वर्थियां हैं, AROs की और Relation की उनका जो एक्जाम है वो आपका 16 October को होगा जो October में बर्थियां हैं, उनका जो एक्जाम हो वो 13 November 2022 को होगा अपनी रैली की डेट आपको पता ही होगा, अगर नहीं पता है मैं तो उस पर भी मैं नेश्ट वीडियो बना के दे दूँगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, जिस बर्थियां जिनकी बर्थियां अक्तूबर महीने में होगी उनका जो एक्जाम है वो 13 November 2022 को होगा, जिसमें जीडी, टेक्निकल, ट्रेडमेन और कलर कहा होगा जिनकी बर्थियां 9 December में होगी, उनका जो एक्जाम है लगबग जिसमें लड़कियों का भी एक्जाम होगा, वो होगा, 15 January 2023 को एक्जाम डेट जो अगनी वीर रैली के तहट होगई, जो पुराना पैंडिंग एक्जाम है, उसके बार मैं मैं बता दू आर्मी ने अपनी तरब से ओफिशल वैबसेट पर बता दिया है कि हमने एक्जाम और रैलीस जो पुरानी और पुराना एक्जाम है वो रद कर दिया है, आर्मी ने साफ कर दिया है, अब जो हाई कोट और सुप्रीम कोट में जो केस हुआ है, उसका जो भी रिजल्ट पर इसके बाद अगर एक्जाम होना है, तो वो फिर चेंज हो सकता है, ठीक, अभी इंडियन आर्मी ने उसको कैंसल कर दिया गया है, ठीक है, इंडियन आर्मी की तरब से, पुराने एक्जाम की अभी कोई अफडेट नहीं है, जब तक सुप्रीम कोट, हाई कोट से कोई ओ क्शवर ने आर्मी से छाब